नमस्का प्रदेश की खबरों में आपका स्वागत है मैं हुँँ आपके सतन के तोरा आईए अब खबर दिक्त मिस्तार से मुख्य मंत्री शिवरा सिंग चौन ने प्रधाम मंत्री नरेंतर मोधी को उनके जनम दिन पर बधाई और शुपकामनाय प्रक्षित की है मुख्य मंत्री ने का कि मोधी के रूप में देश को एक सशक्त और दूर दर्शी नेतरत में मिला है मोधी की नेतरत में आज पूरे विश्म में भारत का गौरब बढ़ा है उन्होंने मोधी के दिरगायू और शैसली जीवन की ईश्वर से कामना की है कॉंग्रिस सुमवार से भोपाल में विधान सवाचुनाव अभिहान का शंकनात करने जा रही है पार्टी अद्यक शिराहुल गांदी कारेकरता समवाद में युवाओं को रोजकार के अफसर नाद दिला पानी के मुद्दो पर राजिस सरकार को खेरेंगे साथ ही प्रदेश में कॉंग्रिस के सरकाप बनने पबेरोजकारों के लिए बड़े वादे का एलान करेंगे इसके पहले वे मनसोर गोलिकान की बर्सी पर किसानों के लिए 10 दिन में कर्ज माफी के वादे की खुशना कर चुके हैं मुखे मंत्री शिवरा सिंचोहा ने शाजापूर जिले में भ्रहमन के दौरान लगभग 26 करोर रुपेर लागत के विकास और निर्मान कारे का लोकारपन और भुमिपूजन किया मुखे मंत्री शिवरा सिंचोहा ने लोकसभा अद्यक्ष सुमित्रा महाजन का राज की विमान तल पर आत्मी स्वागत किया सुस्तर पर लोक निर्मान मंत्री रामपा सिंच, सांसर प्रभाजजा, ब्रिजेश, लुनावत, आदी गर्मान ये नागरी को प्रशांसिक अधिकारी मौजूद थे मद्रप्रदेश में चुनाव नस्दी काते ही प्रदेश का सियासी पाराज चर्ता जा रहा है अबिवाक इंदौर के देपाल पूर विदान सभाशेत्र में रोड शो के दौरान कॉंग्रिस प्रदेश अद्यक्ष कमलनाथ ने बड़ा दावा कर अपने विरोधी खेमे में हरकम को मचा दिया है कमलनाथ ने दावा करते हुए का है कि भारती जन्ता पार्टी के 30 विदायक उनके संपर्क में है ये विदायक कॉंग्रिस के टिकेट पर चुनाव लड़ना चाहते हैं उनके इस बयान के बार से सियासत तेज हो गई है बीचेपी ने उनके इस बयान पर पलटवार करते हुए का है कि कभी कमलनाथ भी बीचेपी के संपर्क में थे उनके पास कुछ मुद्दा नहीं है इसलिए माहूल बना रहे है फिलाल इस गुलेटर में इतना ही आप बने रही है EMSGV के साथ नमस्कार हमीजिया रोड भुपाल